इस महीने की दो बड़ी फिल्में 11 अगस्त को रिलीज होने वाली है। पहली है akshay kumar की omg 2, जिसमें अक्षय को भगवान शिव का सबसे बड़ा भक्त या उनका सबसे बड़ा दूत दिखाया जाएगा। दूसरी फिल्म है sunny deol और अमीषा पटेल की gadar 2। अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनी इस मूवी के पहले पार्ट से लोगों की यादें जुड़ी हैं। नॉस्टैल्जिया फीलिंग लेकर आने वाली इस फिल्म पर भी सेंसर बोर्ड ने कैंची चला दी है और इसमें 10 कट्स लगाए हैं। बीते दिनों akshay kumar की फिल्म omg 2 को लेकर खूब हो हल्ला कटा था। अक्षय की इस फिल्म में सेंसर बोर्ड ने काफी सारे बदलाव करवाए और इसे ए सर्टिफिकेट दिया। ये पिछले 19 सालों में ए सर्टिफिकेट पाने वाली अक्षय की पहली फिल्म बन गई है। अब omg 2 के बाद gadar 2 पर भी सेंसर बोर्ड ने कैंची चलाई है। सिलसिलेवार तरीके से आपको बताते हैं कि किन-किन चीजों को फिल्म से हटाया गया है। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक the central board on film certification ने gadar 2 को यूए सर्टिफिकेट दिया है। कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं। एक सीन में दंगाई हर हर महादेव बोल रहे हैं, इस सीन को हटा दिया गया है। शिव तांडव को अखंड है, वो संग गाने से रिप्लेस किया गया है। बास्टर्ड गाली को इडियट शब्द से रिप्लेस किया गया है। रक्षा मंत्री के नाम में बदलाव किया गया है। तिरंगे शब्द को फिल्म से हटाया गया, तिरंगे की जगह झंडे शब्द को रखा गया। हर झंडे के डायलॉग को भी मॉडिफाई करवाया है। ठुमरी बता दे सखी को बता दे पिया कहां बिताई शाम से रिप्लेस किया गया है। एक डायलॉग, दोनों एक ही तो हैं। बाबा नानक ने भी यही कहा है को एक नूर से सब जग उपजे, बाबा नायक ने भी यही कहा है, से रिप्लेस किया गया। इसके अलावा सीबीएफसी ने ऑफेंसिव शब्दों को रिप्लेस करने की बात कही है। फिल्म कंपेनियन के मुताबिक मेकर्स ने सेंसर बोर्ड के बताए सारे सुझावों को मान लिया है। सेंसर बोर्ड ने मेकर्स से 1971 के इंडिया पाकिस्तान वॉर के डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगे हैं, जिनसे मेकर्स ने रेफरेंस लिया है। साथ ही मेकर्स ने फिल्म में इस्तेमाल किए हुए श्लोक और मंत्र के ट्रांसलेशन भी सबमिट किए हैं। इसके बाद gadar 2 को सीबीएफसी ने यूए सर्टिफिकेट दिया है। अब फिल्म की लंबाई 170 मिनट की हो गई है। पिक्चर 2 घंटे 50 मिनट लंबी होगी। खैर, फिल्म का इतना बज है कि इसके पहले दिन की तगड़ी advance booking हो चुकी है। सैकनिल्क के मुताबिक gadar 2 की अब तक 14,000 से ज्यादा टिकटें बिक चुकी हैं, जिससे फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 35 लाख का हो चुका है। फिल्म कंपेनियन के मुताबिक मेकर्स ने सेंसर बोर्ड के बताए सारे सुझावों को मान लिया है। सेंसर बोर्ड ने मेकर्स से 1971 के इंडिया पाकिस्तान वॉर के डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगे हैं। खैर, फिल्म का इतना क्रेज है कि इसके पहले दिन की तगड़ी advance booking हो चुकी है। सैकनिल्क के मुताबिक gadar 2 की अब तक 14,000 से ज्यादा टिकटें बिक चुकी हैं, जिससे फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 35 लाख का हो चुका है।